नमस्कार, Next9news में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दिल्ली शराब मामले में बड़ा एक्शन लेते हुए ईडी ने तेलंगाना की पूर्व मुख्यमंत्री केसीआर की बेटी और बीआरएस MLC k kavitha को गिरफ्तार कर लिया। खबर है कि जांच एजेंसी k kavitha को हैदराबाद से दिल्ली लेकर आ रही है। शुक्रवार को दिल्ली शराब मामले को लेकर k kavitha के हैदराबाद आवास पर ईडी ने छापेमारी की थी। k kavitha पूर्व एमपी होने के साथ साथ एक बिजनेसमैन वुमेन भी हैं, जिनके पास करोड़ों की दौलत है। k kavitha ने शेयर बाजार से लेकर सरकारी योजनाओं तक में बड़ा अमाउंट इन्वेस्ट किया है। इस उन पर भारी कर्ज भी है, साथ ही करोड़ों रुपए की एग्रीकल्चर लैंड भी है। k kavitha ने V N R V J I I T Jawaharlal Nehru technology university से 1999 में ग्रेजुएशन की डिग्री हासिल की है। दरअसल आपको बता दें कि केसीआर की बेटी k kavitha के पास लगभग उनतालीस दशमलव नवासी करोड़ की संपत्ति है। हालांकि कैश के मामले में इनके पास सिर्फ एक लाख रुपए ही है। k kavitha के बैंक अकाउंट की अगर बात करें तो सैंतीस लाख से ज्यादा का डिपॉजिट है। वहीं इन्होंने कंपनियों के बॉन्ड, डिबेंचर और शेयर में लगभग सत्रह दशमलव अट्ठासी करोड़ रुपए इन्वेस्ट किया है। बता दें कि k kavitha की गिरफ्तारी से आम आदमी पार्टी में हड़कंप मचा हुआ है। दरअसल दिल्ली शराब घोटाले मामले में ईडी पहले ही दिल्ली के पूर्व उप मुख्यमंत्री manish sisodia और आम आदमी पार्टी के नेता संजय सिंह को गिरफ्तार कर चुकी है और आज इसी मामले में आज arvind kejriwal को भी ईडी के दफ्तर में पेश होना है। दरअसल ईडी ने arvind kejriwal को आठ बार समन भेजा था, लेकिन arvind kejriwal ईडी के दफ्तर नहीं पेश हुए, जिसके बाद जांच एजेंसी ने अदालत का दरवाजा खटखटाया। राउज एवेन्यू कोर्ट में याचिका दाखिल की गई और आखिरकार आज उनकी अदालत में पेशी है। ऐसे में k kavitha की गिरफ्तारी से आम आदमी पार्टी में एक डर का माहौल है। आम आदमी पार्टी का दावा है कि संजय सिंह, manish sisodia और k kavitha की तरह अब arvind kejriwal भी गिरफ्तार हो जाएंगे। देखना काफी अहम रहेगा। शराब घोटाले मामले में ईडी के इस बड़े एक्शन के बाद अब केजरीवाल सरकार का अगला कदम क्या होता है। फिलहाल के लिए इस खास रिपोर्ट में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए Next9news के साथ।